दोस्तों अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो दोस्तों आने वाले समय में अगर आप किसी टीचर के लिए या खुद के लिए जब आप PowerPoint प्रेजेंटेशन तैयार करेंगे तो दोस्तों आप 100 MCQs का PowerPoint प्रेजेंटेशन बहुत ही कम समय में डिजाइन कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel EdTech Mitra. तो चलिए शुरू करते हैं। जो भी टीचर हमें PowerPoint प्रेजेंटेशन बनाने के लिए देते हैं तो दोस्तों वो हमें कंटेंट टाइप करके देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्होंने जो है कंटेंट भेज दिया है। अब इसका यूज करके दोस्तों हमें PowerPoint प्रेजेंटेशन बनाना है। तो ये मैं कैसे बनाऊंगा, तो दोस्तों इसके लिए मुझे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे सवाल लिखा हुआ है और उसके बाद चार ऑप्शन लिखे हुए हैं, और अगर यहाँ पे अगर इस तरह का कहीं पे गैप है तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं इसे मैनुअली जो है एक एक करके बैक स्पेस से इस गैप को ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। ये सारे गैप ख़त्म होने के बाद दोस्तों हमारा जो डॉक्यूमेंट्स है ये कुछ इस तरह का दिखता है। और जब इतना हो जाता है उसके बाद दोस्तों मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हमने एक बटन बना रखा है, ठीक है। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको सिखा चुका हूँ। तो दोस्तों उस वीडियो को देख करके आप ये सीख सकते हैं कि ये बटन क्या है और ये कैसे यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, इस बटन पे क्लिक कर देता हूँ और जैसे ही दोस्तों मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो हमारा ये जो ये जो हमारा एम एस वर्ड की जो फाइल थी वो हमारा PowerPoint प्रेजेंटेशन में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों मैं ज़्यादा कुछ नहीं करता हूँ, बस यहाँ पे एडिट एनेबल के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों हमारा एम एस वर्ड का जो भी कंटेंट था वो हमारा PowerPoint में आ जाता है। इतना होने के बाद दोस्तों अब मैं क्या करता हूँ, इसे सही जगह पे अरेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये सारे कंटेंट जो है एक ही टेक्स्ट बॉक्स में है और ये दूसरा टेक्स्ट बॉक्स की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ से व्यू टैब पे क्लिक करूँगा और स्लाइड मास्टर में जाऊँगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो है दो टेक्स्ट बॉक्स है। तो दोस्तों हमारा जो कंटेंट है, ठीक है, हमारा जो कंटेंट है वो एक ही टेक्स्ट बॉक्स के अंदर है। तो दोस्तों दूसरा तो हमारा बेकार ही है, तो इसलिए दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस टेक्स्ट बॉक्स को यहाँ से डिलीट कर दूंगा और उसके बाद दोस्तों इस टेक्स्ट बॉक्स को कुछ इस तरह से यहाँ पे मैं अरेंज कर लूँगा, कुछ इस तरह से। और नीचे दोस्तों जो भी चीज़ें हैं इसे मैं डिलीट कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसका फॉन्ट चेंज कर दूंगा। और इसके लिए दोस्तों हमने जो है डिफ़ॉल्ट फॉन्ट यहाँ पे सेट करके रखा है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से दोस्तों मैं EdTech Mitra वाला फॉन्ट अप्लाई कर दूंगा, या जिस चैनल के लिए PPT बना रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ से मैं इसमें फॉन्ट अप्लाई कर दूंगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं इसे क्लोज कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें हमारा हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, किसी एक स्लाइड के ऊपर क्लिक करूंगा, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे दोस्तों रिसेट के ऊपर क्लिक करके इसे रिसेट कर दूंगा। तो इस तरह से हमारा ये जो है स्लाइड तैयार हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो भी कंटेंट है इसका जो साइज है वो बहुत बड़ा है। तो दोस्तों इसे हमें थोड़ा सा मैनेज करना होगा। इसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, व्यू टैब पे क्लिक करेंगे, वापस से स्लाइड मास्टर में जाएंगे। ये जो टेक्स्ट है इसे दोस्तों हम लोग थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर लेंगे। इसके लिए दोस्तों मैं क्या करूँगा, होम टैब पे क्लिक करूँगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं फॉन्ट साइज दे दूंगा 28 और एंटर कर दूंगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं अलाइन टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके इसे टॉप कर दूंगा। और उसके बाद दोस्तों इसमें जो भी जो फॉन्ट अप्लाई करना हो वो फॉन्ट आप अप्लाई कर देंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आपको फॉन्ट कलर चेंज करना है तो दोस्तों आप यहाँ से फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से दोस्तों मैं ये वाला फॉन्ट कलर ऐड करा दूंगा। बस इतना ही दोस्तों मुझे करना है। और उसके बाद दोस्तों मैं स्लाइड मास्टर में जाऊंगा और यहाँ से दोस्तों क्लोज मास्टर व्यू पे क्लिक कर दूंगा। इतना करते ही दोस्तों ये स्लाइड जो है हमारा कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूंगा, डिजाइन टैब के ऊपर क्लिक करूंगा और डिजाइन टैब के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें मैं डिफ़ॉल्ट थीम अप्लाई कर दूंगा कुछ इस तरह से। इस पे भी दोस्तों मैंने वीडियो बना रखा है, उसका लिंक दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों उस वीडियो को देख करके आप सीख सकते हैं कि आप जो है कस्टम थीम कैसे बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो का जो टाइटल है वो ये है कि एसएससी अड्डा 247 जैसा PPT कैसे बनाएं। तो दोस्तों उस वीडियो को देख करके आप ये सीख सकते हैं कि आप इस तरह का डिफ़ॉल्ट थीम कैसे बना सकते हैं, एज ए डिफ़ॉल्ट थीम आप इसे कैसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो दोस्तों ये डिजाइन जो है सभी स्लाइड में अप्लाई हो जाएगा। अब दोस्तों मुझे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस मुझे यहाँ पे क्या करना है, आ, सवाल नंबर ऐड करा देना है। और इसके लिए दोस्तों मैं क्या करूँगा, व्यू टैब पे क्लिक करूँगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ से मैं स्लाइड मास्टर में जाऊँगा। स्लाइड मास्टर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं लिखूंगा क्वेश्चन नंबर, ठीक है। इसके लिए हम लोग होम टैब पे क्लिक करेंगे, यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे दोस्तों मैं एक टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर लूँगा और यहाँ पे दोस्तों लिख दूंगा क्वेश्चन नंबर कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों मैं इसे कुछ इस तरह से कर दूंगा और यहाँ से दोस्तों मैं फॉन्ट साइज इसका भी 28, ठीक है, 28 रख दूंगा और एंटर कर दूंगा। कुछ इस तरह से ये हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों इसे पकड़ के यहाँ पे रख देंगे कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों अगर इसे आप बोल्ड करना चाहें तो आप इसे बोल्ड भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से जो है एक टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों हम लोग एक टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग इंसर्ट टैब के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें मिल जाएगा स्लाइड नंबर, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। फिर दोस्तों मैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। होम टैब के ऊपर क्लिक करूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैं होम टैब के ऊपर क्लिक करूंगा और यहाँ से दोस्तों फॉन्ट कलर चेंज कर दूंगा, फॉन्ट साइज थोड़ा सा मैं बढ़ा दूंगा और फिर दोस्तों मैं साइड में क्लिक कर दूंगा। बस इतना करूंगा तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर ऑटोमेटिक सभी स्लाइड में ऐड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको यहाँ पे कुछ टाइटल लिखना है तो दोस्तों तो दोस्तों आप ये भी लिख सकते हैं। इसके लिए दोस्तों मैं इसे मिनिमाइज करूँगा और इसे दोस्तों यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा और इसे दोस्तों मैं यहाँ पे रख दूंगा कुछ इस तरह से। फॉन्ट साइज दोस्तों मैं यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा लूँगा कुछ इस तरह से और इसका कलर दोस्तों मैं थोड़ा सा चेंज कर दूंगा, ठीक है। यहाँ से दोस्तों मैं इसका कलर कुछ इस तरह से चेंज कर दूंगा। बस दोस्तों आपको इतना ही करना है और इतना करते ही दोस्तों आपका जो ये स्लाइड है वो डिजाइन हो जाता है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस स्लाइड को सिलेक्ट रहते हुए आपको ट्रांजैक्शन में जाना है। ट्रांजैक्शन में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से पुश ट्रांजैक्शन अप्लाई कर देंगे और उसके बाद दोस्तों इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों ये वाला फ्रॉम राइट इफेक्ट अप्लाई कर देंगे, या तो आप यहाँ से चाहें तो फ्रॉम लेफ्ट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बस इतना ही दोस्तों आपको करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको स्लाइड मास्टर के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से दोस्तों आपको स्लाइड मास्टर को क्लोज कर देना है। बस इतना करते ही दोस्तों आप देखेंगे कि सभी स्लाइड में जो है क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ऐड हो गया है। चलिए दोस्तों मैं आपको ऊपर वाली स्लाइड में लेकर के आता हूँ। पहली स्लाइड में यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर एक, यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इस तरह से दोस्तों ये सभी जो है स्लाइड हमारा डिजाइन हो गया है। अगर दोस्तों आपको इसके बीच में गैप देना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, व्यू टैब पे क्लिक करना है, स्लाइड मास्टर में जाना है और उसके बाद दोस्तों आप इस टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे किनारे पे क्लिक करके टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको होम टैब में जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको लाइनिंग स्पेस में जाना है और यहाँ से दोस्तों आप 1.5 या 1.0 लाइनिंग स्पेस दे देंगे। और उसके बाद दोस्तों आप स्लाइड मास्टर में जा करके स्लाइड मास्टर को क्लोज कर देंगे। इतना करते ही दोस्तों यहाँ पे जो है ये गैप आ जाएगा। अगर दोस्तों आपको और ज़्यादा गैप चाहिए तो दोस्तों आपको क्या करना है, व्यू टैब पे क्लिक करना है, स्लाइड मास्टर में जाना है, फिर से दोस्तों आपको इस टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करना है, होम टैब में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों लाइनिंग स्पेस जो है 1.5 कर देंगे। बस इतना ही दोस्तों आपको करना है और इतना करते ही दोस्तों आपका ये जो सौ स्लाइड की PPT है वो बन के रेडी हो जाता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, एक बार जो है मैनुअली एक एक करके चीज़ों को चेक कर लेंगे, ठीक है, कि हमने जो भी चीज़ें बनाई है वो सही बना है या नहीं बना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि कुछ चीज़ें यहाँ पे गड़बड़ हुई है, क्या इसमें और दो ऑप्शन छूट गए हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि ये दो ऑप्शन ये रहेगा, ठीक है। तो इसे यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा, कॉपी करूँगा और इस वाले स्लाइड में आकर के दोस्तों यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा हो जाएगा और ये स्लाइड दोस्तों हमारा ब्लैंक हो जाएगा, तो इसे मैं डिलीट कर दूंगा तो ये ऑटोमेटिक जो है सही हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है एक बार मैनुअली सभी चीज़ों को चेक कर लेंगे, बस आपका काम हो जाएगा।
उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, सेव के ऊपर क्लिक करेंगे और देन दोस्तों आपको क्या करना है, दिस पीसी के ऊपर डबल क्लिक कर लेना है। दिस पीसी के ऊपर डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों आप उस फोल्डर को सेलेक्ट कर लेंगे जहां आप इसे सेव करना चाहते हैं। तो दोस्तों यहां से मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पे दोस्तों ये जो PowerPoint प्रेजेंटेशन है दोस्तों यहाँ पे PowerPoint प्रेजेंटेशन फॉर्मेट में इसे सेव नहीं करना है। आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, PowerPoint शो, आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और देन दोस्तों आपको इसे सेव कर देना है और उसके बाद दोस्तों आप इसे क्लोज कर देंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा जो है PowerPoint प्रेजेंटेशन बन चुका है, ठीक है। अब जब हम किसी टीचर को ये PowerPoint प्रेजेंटेशन भेजेंगे, ठीक है, जब कभी भी हम इस PowerPoint प्रेजेंटेशन को किसी टीचर को भेजेंगे, उसके बाद दोस्तों वो क्या करेगा, इसके ऊपर क्लिक करेगा और जैसे ही दोस्तों वो इसके ऊपर क्लिक करेगा, उसके बाद दोस्तों ये जो PowerPoint प्रेजेंटेशन है ये ओपन नहीं होगा, बल्कि ये जो है इस तरह से स्लाइड मोड में आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों वो जो है इस तरह से इसके ऊपर लिख लिख करके पढ़ा सकते हैं, ठीक है, इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं और इस तरह से ये जो PowerPoint प्रेजेंटेशन है ये हमारा सौ स्लाइड का बन जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि सौ स्लाइड का PowerPoint प्रेजेंटेशन बनाना कितना आसान है और आप कितनी आसानी से जो है सौ स्लाइड की PPT बना सकते हैं। दोस्तों आप इतनी आसानी से PowerPoint प्रेजेंटेशन तभी बना पाएंगे जब दोस्तों आपको ये सारी चीज़ें मालूम होगा। दोस्तों अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा है, अगर आपको ये सारी चीज़ें आती है, यानी कि ये थीम कैसे बनाना है, उसके बाद दोस्तों जिस बटन के बारे में मैंने बात किया है उस बटन को वहाँ पे कैसे ऐड करना है, ये सारी चीज़ें सीखने के बाद ही दोस्तों आप जो है सौ स्लाइड की PowerPoint प्रेजेंटेशन इतने कम समय में बना पाएंगे, ठीक है। तो आई होप दोस्तों कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप EdTech Mitra चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ।